हेलो दोस्तों, स्वागत है एक फिर से आपका हमारे इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम करेंगे MS Excel के टॉप थर्टी mcq question जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में बार बार रिपीट हो रहे हैं। तो दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला question है, what type of chart is useful for comparing two values over a category. दोस्तों किसी भी कैटेगरी के अंदर कोई दो वैल्यू तीन वैल्यू उनको कंपेयर करने के लिए कौन सा चार्ट यूज करते हैं? कॉलम चार्ट, ऑप्शन बी हो जाएगी। ये आपको याद रख लेना है। MS Excel में जब भी किसी वैल्यू को कंपेयर करने की बात होगी कैटेगरी के अंदर तो ऑप्शन बी हो जाएगी। अब देखते हैं सेकंड question. सेकंड question है दोस्तों, which function in Excel tells how many numeric entries are there. Numeric entry कितनी है उनको चेक करने के लिए MS Excel में कौन सा फंक्शन यूज होता है? काउंट फंक्शन। काउंट फंक्शन कौन सा है? ऑप्शन बी, ये आपको याद रख लेना है। अब देखते हैं दोस्तों थर्ड question. अब दोस्तों थर्ड question है, what is the intersection of column and row on worksheet called. दोस्तों रो और कॉलम मिलके क्या बनाते हैं? एक सेल बनाते हैं, हमें पता है MS Excel में रो और कॉलम के इंटरसेक्शन से एक सेल बनता है। ऑप्शन डी हो जाएगी, आपको याद रख लेना है अगर नहीं पता तो। अब question फोर्थ देखते हैं दोस्तों। फोर्थ question है, feature that display only the data in column according to specific criteria. दोस्तों किसी कॉलम में बहुत सारा डाटा है तो हमें उसमें कुछ पर्टिकुलर डाटा को स्पेसिफिक करना है, तो उसमें क्या करेंगे हम दोस्तों, उसको फिल्टर करेंगे। इसको क्या बोलते हैं? फिल्टरिंग। ऑप्शन सी हो जाएगी, आपको याद रख लेना है। डाटा को फिल्टरिंग करते हैं ताकि हम उसमें पर्टिकुलर डाटा को स्पेसिफाई कर पाएँ। ऑप्शन सी हो जाएगी। अब देखते हैं फिफ्थ question. दोस्तों फिफ्थ question है, statistical calculation and preparation of table and graph can be done using. दोस्तों जब भी हमें कोई स्टैटिकल कैलकुलेशन करनी है, जो कोई ग्राफ या टेबल को प्रिपेयर करना है तो किस में करते हैं? Excel में करते हैं। ऑप्शन बी हो जाएगी, ये आपको याद रख लेना है। अब देखते हैं सिक्स्थ question. दोस्तों सिक्स्थ question है, what type of chart will use to compare performance of two employees in year 2016। दोस्तों जब भी हम एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को कंपेयर करेंगे तो क्या करेंगे दोस्तों, कौन सा चार्ट यूज करेंगे? लाइन चार्ट, आपको याद रख लेना है, ऑप्शन बी हो जाएगी। अब देखते हैं सेवन्थ question. अब दोस्तों सेवन्थ question है, which one is not a function in MS Excel. दोस्तों सम, मैक्स और मिन ये सभी फंक्शन MS Excel के फंक्शन हैं जो MS Excel में यूज होते हैं। ये एवरेज फंक्शन यूज नहीं होता, तो हमारे पास ऑप्शन बी हो जाएगी। अब देखते हैं eighth question, function in MS Excel must begins with. दोस्तों MS Excel में जब भी फंक्शन इस्तेमाल होगा वो कहाँ से शुरू होता है? वो इक्वल टू से शुरू होता है, ये आपको याद रख लेना है, option B and equal sign. ठीक है दोस्तों, इक्वल टू साइन जो होता है उससे भी स्टार्ट होता है। अब देखते हैं नाइन्थ question. नाइन्थ question है, which function in Excel checks whether a condition is true और फॉल्स। दोस्तों जब भी हमें कंडीशन को चेक करना है वो ट्रू है या फॉल्स है, तो कौन सा फंक्शन यूज करेंगे दोस्तों? If function use करेंगे, ये आपको याद रख लेना है, ऑप्शन सी हो जाएगी। अब देखते हैं टेंथ question. दोस्तों टेंथ question है, in Excel columns are labelled as. दोस्तों Excel में कॉलम को लिखा जाता है ए बी सी में और रो को लिखा जाता है वन टू थ्री में, ये आपको याद रख लेना है। यहाँ पे कॉलम की बात है तो A B C etcetera option A हो जाएगी, ये आपको याद रख लेना है, और रो को लिखा जाएगा वन टू थ्री में। अब देखते हैं इलेवेंथ question. इलेवेंथ question है, the greater than sign is an example of. दोस्तों ये जो ग्रेटर देन साइन है ये किसकी एग्जांपल है? ये एक Logical फंक्शन है, ये आपको याद रख लेना है, इंपॉर्टेंट question है, ऑप्शन बी हो जाएगी। अब देखते हैं ट्वेल्थ question.
दोस्तों ट्वेल्थ question है, what type of chart is useful for showing trends और चेंजेस ओवर टाइम। दोस्तों ट्रेंड्स और टाइम चेंज की बात होगी तो हम देखेंगे हमेशा लाइन चार्ट। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी हो जाएगी, MS Excel में लाइन चार्ट हो जाएगा जब भी ट्रेंड्स और टाइम चेंज की बात होगी। अब देखते हैं दोस्तों thirteen question. Question number thirteen, the process of arranging the item of an column in some sequence और ऑर्डर is known as. दोस्तों जब भी हम आइटम को किसी सीक्वेंस में या ऑर्डर में अरेंज करते हैं तो उनको क्या बोलते हैं, सॉर्टिंग बोलते हैं। ऑप्शन सी हो जाएगी, आपको याद रख लेना है। अब देखते हैं fourteen question. Question number fourteen, the dash feature of M S Excel quickly complete the series of data. दोस्तों MS Excel में एक फीचर होता है जिससे हम डाटा को कंप्लीट कर सकते हैं क्विकली, एक फीचर यूज करके, उस फीचर को बोलते हैं दोस्तों ऑटोफिल। ऑप्शन बी हो जाएगा ऑटोफिल, ये आपको याद रख लेना है। अब देखते हैं question number fifteen. Question number fifteen, what type of chart is used for comparing parts of whole. Whole sheet की बात होगी तो उसमें किसी पार्ट को कंपेयर करने के लिए कौन सा चार्ट यूज होता है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट question है, आपको याद रख लेना है, पाई चार्ट। ठीक है दोस्तों, जब भी होल की बात होगी, पूरी शीट की बात होगी तो पाई चार्ट होगा, ऑप्शन ए हो जाएगी। अब देखते हैं question number sixteen. Question number sixteen, in Excel rows are labelled as. दोस्तों हमने कॉलम को कैसे लेबल किया था, ए बी सी से, तो रो को कैसे करेंगे, वन टू थ्री से, आपको याद रख लेना है। रो को कैसे करते हैं, वन टू थ्री से, और कॉलम को करते हैं ए बी सी से लेबलिंग। अब देखते हैं question number seventeen. Question number seventeen, what do you use to create a chart. दोस्तों चार्ट को क्रिएट करने के लिए क्या यूज करते हैं हम लोग, चार्ट विजार्ड यूज करते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगी, आपको याद रख लेना है। question नंबर एटीन देखते हैं। Question number eighteen, how will you graphically represent expenditure in different department. दोस्तों किसी भी डिपार्टमेंट की बात हो उनमें इनका एक्सपेंडिचर को रिप्रेजेंट करने के लिए कौन सा चार्ट यूज किया जाता है, तो बात करेंगे पाई चार्ट। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी हो जाएगी पाई चार्ट। जब भी एक्सपेंडिचर की बात होगी किसी भी डिपार्टमेंट में या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में तो कौन सा चार्ट यूज होता है दोस्तों, pie chart. Question number nineteen देखते हैं। Question number nineteen, what type of chart is good for single series data. दोस्तों सिंगल सीरीज डाटा जब भी होगा तो अच्छा चार्ट कौन सा है उसके लिए, पाई चार्ट, ऑप्शन सी हो जाएगी पाई चार्ट। ठीक है दोस्तों, question नंबर ट्वेंटी देखते हैं। Question number twenty, the basic unit of a worksheet into which you enter data in Excel is called. दोस्तों जो स्मॉलेस्ट यूनिट होता है, बेसिक यूनिट होता है जिसमें हम डाटा एंटर करते हैं MS Excel में, वो क्या होता है दोस्तों, एक सेल होता है, ऑप्शन ए हो जाएगी, ये आपको याद रख लेना है। अब देखते हैं question number twenty one. Question number twenty one, how many sheets are there by default when you create a new Excel file. दोस्तों जब भी हम MS Excel में नई फाइल क्रिएट करते हैं तो बाय डिफॉल्ट उसमें हमारे पास तीन वर्कशीट बनी बनाई होती हैं जो बाय डिफॉल्ट दी होती हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमारे पास ऑप्शन हो जाएगी बी। अब देखते हैं question number twenty two. Question number twenty two, in Excel which one denoted range from B one to E five. दोस्तों ये एक रो कॉलम है, ये एक रो कॉलम है, इन दोनों के बीच की रेंज को डिनोट कैसे करेंगे, कौन सा एक्सप्रेशन यूज होता है दोस्तों, B one colon E five. दोस्तों दोनों के बीच में कॉलन लगा देना है, वो हमारा एक्सप्रेशन बन जाएगा। ऑप्शन बी हो जाएगी यहाँ पे दोस्तों B one colon E five. ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रख लेना है। अब देखते हैं question number twenty three. Question number twenty three, an Excel file is generally called a.
वर्कबुक। दोस्तों इसमें हमारे पास जो फाइल होती है Excel की उसको बोलते हैं वर्कबुक, ये आपको याद रख लेना है, option C. Question number 24, it is a collection of data that is stored electronically as a series of record in a table. दोस्तों डाटा की कलेक्शन जिनको हम इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर करते हैं टेबल की फॉर्म में एक सीरीज में, उसको क्या बोलते हैं दोस्तों? डाटाबेस। ऑप्शन सी हो जाएगी, ये आपको याद रख लेना है। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं question number 25। Question number 25, what type of chart is used to compare performance of sale of two products. दोस्तों जब भी किसी दो प्रोडक्ट की परफॉर्मेंस को कंपेयर करेंगे तो कौन सा चार्ट यूज करेंगे? कॉलम चार्ट, ये आपको याद रख लेना है, ऑप्शन ए हो जाएगा कॉलम चार्ट। देखते हैं question number 26। Question number 26, control plus S shortcut key used for. दोस्तों एस से हो गया सेव, कंट्रोल प्लस एस होता है फाइल को सेव करने के लिए, ऑप्शन ए हो जाएगी, आपको याद रख लेना है। अब देखते हैं question number 27। Question number 27, control plus O shortcut key used for. O से दोस्तों होता है ओपन, फाइल को ओपन करने के लिए, ऑप्शन सी हो जाएगी। अब देखते हैं question number 28। Question number 28, control plus C shortcut key used for. C से दोस्तों होता है कॉपी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे है control plus C shortcut key तो हमारे पास कॉपी हो जाएगा, ऑप्शन डी। अब देखते हैं question number 29, control plus X shortcut key used for. दोस्तों एक्स से होता है कट, एक्स बनी हुई है मीन्स कट कर देना हमने। Control plus X shortcut key used for cut, option B हो जाएगी। देखते हैं question number 30। Question number 30, control plus V shortcut key used for. दोस्तों वी से होता है पेस्ट, ऑप्शन सी हो जाएगी, आपको याद रख लेना है। कंट्रोल प्लस एस से क्या होता है दोस्तों? सेव होता है फाइल। ओ से क्या होता है? ओपन होती है फाइल। ठीक है दोस्तों, सी से क्या होता है दोस्तों? हम कॉपी करते हैं, और एक्स से क्या करते हैं? कट करते हैं, और वी से उसको क्या कर सकते हैं? पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।